मनीष कश्यप का भाई करण कश्यप कहता है कि सोशल मीडिया पर भारत भर के सारे नेता आर्मी के जवानों के बारे में तो बहुत कुछ लिखते हैं, लेकिन आर्मी के जवान की पत्नी आज दर दर भटक रही है, लेकिन उसके बेटे के साथ जो हो रहा है वो भारत के किसी भी नेता को नहीं दिख रहा है। और उसके बाद खबर आती है कि करण कश्यप, जो मनीष कश्यप के बड़े भाई हैं, उसके साथ मनीष कश्यप की मां बेतिया के कोर्ट में कल इंतजार कर रहे थे कि उनके बेटे को तमिलनाडु की पुलिस पेश करेगी, लेकिन अफसोस की बात यह है कि उनके बेटे को पेश नहीं किया गया। मनीष कश्यप वो नाम जो अब तक भारत भर के लोगों के कानों तक पहुंच गया है। कई लोग तो मनीष कश्यप का एक वीडियो दिन भर में एक बार देखते ही थे, लेकिन अफसोस कि तमिलनाडु के मदुरई के जेल में बंद मनीष कश्यप को चौथी तारीख पर भी बेतिया के कोर्ट में पेश नहीं किया गया। तमिलनाडु के दो अफसरान जरूर आए थे, लेकिन तमिलनाडु से मनीष कश्यप उस कोर्ट में क्यों नहीं आए, इस बात का जवाब अभी मीडिया के पास नहीं है, क्योंकि खबर बाहर नहीं आई है, बताया नहीं गया है कि तमिलनाडु के जो दो अफसरान आए थे उन्होंने क्या कहा। लेकिन बड़ी बात तो ये है कि करण कश्यप, जो मनीष कश्यप के भाई हैं, और मनीष कश्यप की मां इस बात का इंतजार बेतिया के कोर्ट में करती रही कि आज उनके बेटा को पेश किया जाएगा तो देखने का मौका मिलेगा, और अफसोस कि उनका बेटा आया ही नहीं। वो बेटा जिसको यहां पर देखिए तमिलनाडु की पुलिस पकड़ी हुई है, ऐसे जैसे ये कोई आतंकवादी है। वो बेटा जो कभी गिरफ्तार हुआ था तो ऐसे तस्वीर खिंचवाकर सोशल मीडिया पर डालता था, और वो बेटा जिसकी ये तस्वीर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि मनीष कश्यप किस तरीके का काम करता था। मनीष कश्यप को कहा गया कि बेतिया के कोर्ट में पेश किया जाएगा। जज साहब ने कहा कि आपको पेश करना ही पड़ेगा, लेकिन पहला बहाना ये मार दिया गया कि बिहार पुलिस पर्याप्त फोर्स नहीं दे रही है, बिहार पुलिस पर्याप्त फोर्स नहीं देगी, तब मनीष कश्यप को लाना खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि उसके आने पर बहुत भीड़ जमा हो सकती है। उसके बाद कहा गया अगली तारीख पर तो मनीष कश्यप को लाया ही जाएगा, लेकिन तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख और तारीख पर तारीख, लेकिन मनीष कश्यप को पेश नहीं किया जा रहा है। ये बताया भी नहीं जा रहा है कि आखिर क्या वजह है। और तमिलनाडु के पुलिस अफसर लोग आते हैं, जज साहब से बात करते हैं और चले जाते हैं। इधर बेतिया के लोग लोग छोड़ दीजिए, मनीष कश्यप का भाई और मनीष कश्यप की मां कोर्ट में बैठकर अपने बेटे का इंतजार करते हैं और उनको लगता है कि उनका बेटा आएगा, लेकिन उनका बेटा आता नहीं है। चौथी तारीख थी कल, सोमवार का दिन था, मनीष कश्यप की पेशी थी, मनीष कश्यप नहीं आए और उसके बाद मनीष कश्यप की मां और मनीष कश्यप के भाई किसी को नहीं छोड़ रहे हैं, सबको तार तार कर रहे हैं। मनीष के भाई करण कश्यप कहते हैं सब लोग आर्मी के नाम पर महफिल लूटता है, कहता है कि देश का सेवा करने वाला आर्मी का जवान भगवान का रूप है। हर नेता आर्मी के जवानों के लिए पोस्ट लिखता है, आर्मी के जवानों के बारे में हमदर्दी दिखाकर सब लोग आह और वाह करते रहता है, लेकिन उसी आर्मी जवान की पत्नी अपने बेटे के लिए दर दर की ठोकर खा रही है और कोई देखने वाला नहीं है। मनीष कश्यप को बेतिया के कोर्ट में पेश क्यों नहीं किया गया, इसका जवाब मनीष कश्यप का परिवार खोज रहा है, बताने के लिए कुछ भी नहीं है। और वो मनीष कश्यप जिसके लिए एक धड़ा ये कहता रहा कि ये आदमी तो द्रोही है, राजद्रोही है, देशद्रोही है, और एक धड़ा ये कहता रहा कि गरीबों का मसीहा है, कभी किसी रिक्शा वाले के बेटी के शादी में पैसे दे रहा था, कभी किसी गाना गाने वाली लड़की को मोबाइल दे रहा था, कभी किसी विद्यालय में जाकर दस कंप्यूटर लगा रहा था, लेकिन आज वही मनीष कश्यप एक तरीके से उस जेल में बंद है जिस जेल के लोगों की भाषा भी उसके समझ में नहीं आती होगी। और मनीष कश्यप पर कौन सा केस दर्ज है ये तो हमको और आपको पता है। बाकी मनीष कश्यप अब तक क्यों नहीं आए हैं, मनीष कश्यप अगली बार कब आएंगे, इसका पता जैसे ही हमको चलेगा हम आपको बता देंगे। आप जनता जंक्शन देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।